जय महकैल दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ भले चंगे होंगे और मज़े में होंगे दोस्तों आज मैं आपको एक figure देने वाला हूँ number देने वाला हूँ बिजिट देने वाला हूँ कि जिसके जरीए आपको आकसिमिक धन की प्राप्ति हो सकती है और इन नमबरों के साथ में कुछ एक नमबर इस तरह के भी हैं कि जब आपको इस तरह के पेसों की धनकी प्राप्ति हो तो आप अपने विवेक गुद्धी से उस धनका उप्योग करें कि जिससे वो पेसा आपके पास हमेसा बना रहे है कई केसों में ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति जब कोई उपाय करता है जब कोई तंत्र मंत्र टोना ठोट का या इसी कोई चेज करता है तो उस व्यक्ति को एका एक धनलाब हो जाता है या कहीने कहीं से उसका बड़ा काम बन जाता है और उसके बाद तुरत ही उस व्यक्ति का नुकसान होने लग जाता है या आया हुआ पैसा चला जाता है कई ये केसों में ऐसा देखा गया है और ऐसा होने का मूल कारण ये होता है कि जब ये आकस्मिक धन ये आकस्मिक पैसा आपको मिलता है तो इसके साथ साथ कई लोगों की हाय बद्दुआ भी आपके साथ साथ में चलने लग जाती है और साथ ही साथ में आपकी जो विवेक बुद्धी है वो भी उतनी तिवरगती से और उतने अच्छे तरह से काम नहीं करती है कि व्यक्ति उस पैसे को संभाल पाए तो इसके लिए बहुत आवस्यक है कि जब भी आप कभी भी जीवन में सफलता को प्राप्त करें तो आप हमेशा अपनी विवेक बुद्धी का प्रयोक करें और उस विवेक बुद्धी के प्रयोक के लिए आपको कोई न कोई ऐसा उपाय करना चाहिए कि जिससे गुरु प्रशन हो जी हाँ दोस्तों यदि गुरु आप पर प्रसन रहेंगे तो आप कभी भी कोई भी गलत नेरने नहीं लेंगे हमेशा आप सही नेरने लेंगे और जब व्यक्ति उसके पास धन आने के बाद में यदि सही नेरने लेने लग जाता है तो उस पैशे से फिर उसका पैसा बढ़ने लग जाता है ऐसा नहीं होता कि फिर उसके पैसे में कटोती होने लग जायी या घटने लग जाये लेकिन ज़िदि विवेक बुद्धी का उपयोग नहीं करता है तो अचनक धन आने के बाद में व्यक्ति को बुरी संगत लग जाती है गलत रस्तों पे चड़ जाता है और ये जो आया हुआ पैसा है वो इस तरह से कहीं न कहीं निकल जाता है तो आज मैं आपको जो नंबर देने वाला हूँ उन नंबर में वो सारी विसेस्ता हैं कि जो आपको एकाए एक धन प्रदान करेंगी साथ ही साथ आपकी विवेक बुद्धी को प्रबल करेंगी कि जिससे आप जो कोई भी काम करें वो काम में आपको सफलता मिले और साथ ही साथ ऐसा नंबर भी मैं आपको प्रदान करूंगा कि जिसके वजह से आप इस पेसे को इस तरह से इन्वेस्ट कर सके एसी जगह पर लगा सके कि वो पेसा दिन दुगना राच चोगना बढ़ करके आपको मिले तो दोस्तों यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचिनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूट रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं तंत्र, मंत्र, टोने, टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक सास्त्र, जोतिस सास्त्र, व्रत, तेवहर, पूजा, विधी, इत्यादी के बारे में भी समय समय पे जानकारी प्रदान करते रहते हैं, तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्यो आपको एका एक धन की भी प्राप्ति होगी उस धन को आप सही जगह पे अपनी विवेक बुद्ध्य का उप्योग करके लगा पाएंगे के जिससे आपका धन दिन दुगना राज चोगना बढ़ सके जी हां दोस्तों एका एक धन प्राप्ति का जो नंबर है जो ग्रह है वह राहू और उससे संबंदित अंग है चार तो आपको चार के अंग का इस्तेमाल करना चाहिए व्यक्ति को यदि अचानक धन की कामना है यदि व्यक्ति ऐसी जगह पर काम करता है कि जहां पर वो सेर बजार में काम करता है या ऐसी किसी जगह पर काम करता है कि जहां पर पैसा एका एक उसका एक का दस हो सकता है तो उसको हमेशा ऐसे व्यक्ति को राहु की उपासना करनी चाहिए और चार के अंक को हमेशा अपने साथ में रखना चाहिए तो पहला जो अंक है वो चार का अंक है इस अंक को आपके अपने पास में रखने से हमेशा ऐसे योग बनते रहेंगे कि आपके पास में एका एक धन आने लग जाए साथी साथ तीन का जो अंख है जो गुरू का अंख है गुरू का अंख आपको विवेग बुद्धी प्रदान करता है आपका जो भी आप पैसा कमाएंगे उसको आप गलत जगह पर न ले जाएं ये हमेशा आपके अंदर से आपको प्रेना देता रहेगा ऐसा होने से आपके पास में जो ये पैसा आया है एका एक चाहिए कहीं से आया है किसी भी माध्यम से आपके पास में आया है लेकिन ये पैसा गलत जगा पर व्यर्थ नहीं होगा बिलकुल भी नहीं होगा इसके साथ आप नो का अंक और जोड़ ले नो के अंक को जोड़ने से क्या होगा एक तो ये जो नो का अंक है इसमें सारे ही अंकों की विसेस्ता लिया हुआ ये अंक है सबी अंकों की विशेस्ता इस अंक में है साथ ही साथ ये अंक आपको इस तरह से मदद करेगा कि आप कहीं पर भी जमीन, मकान, दुकान कहीं पर भी यदि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके जो योग हैं, जो ग्रह हैं उसको प्रबल बना देगा तो कहने का ताथ पर है कि आपको एका एक धनकी भी प्राप्ति होगी साथ ही साथ आप अपनी विवेक बुद्धी से इस पैसे को कहीं गलत जगा पर भी नहीं लगाएंगे विर्थ खर्च नहीं करेंगे और तीसरे अंग की मदद से आप इस पैसे को बहुत ही सही जगा पर इन्वेस्ट करेंगे कि जिससे ये पैसा आपको दिन दुगना, राच चोगना होकर के वापिस होकर के मिलें जी हां दोस्तों, तो जो आपको नंबर है, वो मैं नंबर आपको बता देता हूं, ये नंबर आपको कहां पर लिखना है इस नंबर को आप कोई सफेद कागज पर लाल स्याही से लिख लें और लिख करके आप अपने पास में रख लें वैसे तो इस नंबर का जो 3 का अंख है उसको आप को पीले सियाही से लिखना चाहिए लेकिन यदि नहीं है आप पूरे ही लाल सियाही से लिख देते हैं तो अभी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये जो लाल रंग होता है ये सुबता का प्रदिक होता है तो इसमें कोई आपती नहीं है लेकिन यदि आप चाहें तो जो तीन का अंक है उसको आप पीले रंग की स्याई से लिखें हल्दी से लिख लें तो ये पीले रंग का हो जाएगा बाकी के अंकों को आप लाल रंग से लिख सकते हैं और इसको आप अपने पास में रखें हमेशा पर्स में रख लें जहां कहीं भी आपकी ओफिसे वहां पर रख लें एसी जगह भी आप रख सकते हैं कि जहां से लोगों को दिखाई दे और आपके पास में भी रहे इस तरह से आप इसको लिख करके रख सकते हैं यदि आप इसको लगातार मन ही मन बोलते रहेंगे तो ये काफी effective रहेगा काफी असरदर रहेगा और मैंने सारे ही अंकों की आपको विसेस्ता बता दी है तो इसकी विशेस्ता याद करते हुए इसको आप कभी भी इसको लगातार बोलें तो इसकी अंकों की विशेस्ता हमेशा याद करते रहें तो जो नंबर है वो मैं आपको बता देता हूँ नंबर है 4, 4, 3, 9 4 के अंकों 2 दफ़े लिखना है आपको तीन लिखना है और नो लिखना है कहीं पर भी कोई भी जगा छोड़नी नहीं है एक ही साथ आपको नंबर को लिख लेना है किसी भी साफित कागज में लिखे लिकिन उसमें कोई दाग धपा लीटी नहों इस तरह से लिखें लिखने के बाद में नंबर मुड़े नहीं तेड़ा ना हो फटे ना हो इसका ध्यान रखें तो चलिए दोस्तों अब इसी उपए के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें दिव प्रकास और अपने जिवन में लाबनुत होते रहें धन्यवाद